है फूडीज़, आज हम बनाएँगे दम आलू की रेसिपी, एकदम स्पाइसी, चटपटी, मसालेदार रेसिपी जो बच्चे बड़े सभी खाना पसंद करेंगे। और ये बनाना बहुत आसान है और मैं इसे कम से कम समय में आपको इजी से इजी रेसिपी बनाना बताऊँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दम आलू बनाने के लिए सबसे पहले हमें क्या देखना है, आलू। आलू का जो साइज़ है वो कितना होना चाहिए। तो आलू इस तरह से मीडियम साइज़ का ही होना चाहिए, ना ज़्यादा बड़ा ना ज़्यादा छोटा। तो ये मैंने 250 ग्राम आलू लिए हैं और इसे हम पहले अच्छे से वॉश कर लेंगे। जो मिट्टी चिपकी रहेगी उसे हमें निकाल लेना है। उसके बाद हम इसमें विसल लेने के लिए कुकर में डाल देते हैं। तो इस तरह से सारे आलू को कुकर में डाल दें, कोई कट नहीं लगाना है, ऐसे साबुत आलू ही डालना है। साथ ही में हम पानी डाल देते हैं। तो मैं दो कप पानी डाल रही हूँ और इसमें अब हम फ्लेवर थोड़ा इन्हेंस करने के लिए एक टुकड़ा दालचीनी का डाल रही हूँ और कुछ तेज पत्ते डाल देती हूँ। साथ ही में हम आधा चम्मच नमक डाल देते हैं ताकि आलू एकदम फीके फीके ना लगे। जब ये मसालों के, जब ये खड़े मसालों के साथ अच्छे से कुक होंगे ना तो ये एकदम अच्छा सा फ्लेवर देंगे। अब इसमें हम दो विसल ले लेते हैं और ये देखिए दो विसल आ गई है, यानी 80 परसेंट आलू हमारे कुक हो गए हैं। मैं आपको एक बार चेक करके बता देती हूँ। तो इस तरह से हम फॉक की मदद से इसमें आपको मैं चेक करके बता रही हूँ। तो देखिए इस तरह से 80 परसेंट ही आलू हमें कुक करना है, बाकी 20 परसेंट हम ग्रेवी के साथ कुक कर लेंगे। तो अब मैं आलू को एक प्लेट में निकाल लेती हूँ ठंडा होने के लिए, और जब ठंडे हो जाएँगे तो हम इसके ऊपर के जो छिलके हैं वो भी अलग निकाल देते हैं। तो ये देखिए आलू ठंडे भी हो गए और मैंने इसके छिलके भी निकाल दिए हैं। अब हमें नेक्स्ट प्रोसेस क्या करना है, इस तरह से एक आलू को लेना है और फॉक की मदद से इसे अच्छे से प्रिक करना है, इसमें होल करना है ताकि जो ग्रेवी हम बनाएँगे वो आलू के अंदर तक अच्छे से जाए। आप चाहें तो नाइफ़ से भी कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छे से हो जाएगा। ध्यान रहे आप ज़्यादा होल ना करें अंदर तक, वरना आलू कुक होते होते टूट जाएगा। तो हमें हमें इसे एकदम हल्का हल्का ही प्रिक करना है। तो ये सभी आलू को मैंने अच्छे से प्रिक कर लिया है और अब हम इसे नेक्स्ट प्रोसेस की ओर लेके चलते हैं। तो अब सबसे पहले हम आलू को तल लेंगे। तो तलने के लिए मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया है। तो जैसे ही तेल गर्म हो जाता है उसके बाद हम इसमें सारे आलू डाल के अच्छे से इसे तल लेंगे। तलने से क्या होगा, आलू में एक क्रिस्पीनेस आएगी, आलू अच्छे से क्रिस्पी हो जाएँगे। तो जब ये ग्रेवी में जाएँगे ना तो एकदम गीले गीले नहीं रहेंगे। तो हमें इस तरह से आलू को अच्छे से क्रिस्पी करना है तल के। आप चाहें तो ना तलें, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगी कि अगर आलू क्रिस्पी रखना है तो तलना बहुत ज़रूरी है।
और ये देखिए, हमें गोल्डन ब्राउन होने तक आलू को अच्छे से तलना है और हमारे आलू गोल्डन ब्राउन होना भी शुरू हो चुके हैं। और ये जैसे ही अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए इस तरह से, फिर हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो सारे आलू को मैं इसी तरह से अच्छे से क्रिस्पी करके अलग निकाल के रख दूँगी। तो सारे आलू हमने निकाल लिए हैं और ये जो बचा हुआ तेल है, अब इसी में हम ग्रेवी बनाएँगे। तो इतना तेल नहीं चाहिए, तो हम सारा तेल निकाल लेते हैं। सिर्फ दो बड़े चम्मच तेल रह जाए उतना हमें इसमें रहने देना है। तो दो बड़े चम्मच तेल इसमें ऑलरेडी है। अब हम इसमें ग्रेवी बनाना की शुरुआत करते हैं। तो मैं ये दो से तीन साबुत लाल मिर्च डाल देती हूँ। एक मैंने ये दालचीनी का टुकड़ा डाला है, एक इलायची डाली है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। दो तीन हम काली मिर्ची डाल देते हैं। अब हम इसमें जीरा डाल देंगे। तो मैं आधा चम्मच जीरा डाल देती हूँ। जीरा अच्छे से चटक जाए उसके बाद हम प्याज की ग्रेवी डाल देंगे। तो प्याज आप चाहें तो साबुत भी रख सकते हैं और इस तरह से आप पेस्ट भी बना सकते हैं। प्याज को हम अच्छे से कुक कर लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। तो जैसे ही प्याज हल्का गोल्डन ब्राउन होने लगे तो उसमें हम डाल देंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट, ताकि प्याज के साथ इसका फ्लेवर बहुत अच्छे से इन्हेंस हो जाए और ये अपना फ्लेवर अच्छे से छोड़ दे। देखिए प्याज एकदम गोल्डन ब्राउन हो गए। अब मैं इसमें टमाटर की प्यूरी डाल देती हूँ, जो कि मैंने दो से तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लेके मैंने उसे अच्छे से पीस लिया था। ध्यान रहे ग्रेवी जितने अच्छे से कुक होगी दम आलू का स्वाद उतना ही अच्छा आएगा। अब इसमें मैं एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल देती हूँ, एक चम्मच मैं kashmiri लाल मिर्च डाल देती हूँ, ये ज़्यादा तीखी नहीं होती है। दो चम्मच मैं धनिया पाउडर डाल देती हूँ। धनिया पाउडर जितना अच्छा डालेंगे आप, जितना ज़्यादा डालेंगे स्वाद उतना ही अच्छा आएगा। मसालों को अच्छे से मिक्स कर लें ग्रेवी के साथ। ध्यान रहे ज़्यादा देर आप ना मिक्स करते रहें वरना मसाले जल जाएँगे। तो 30 सेकेंड या 40 सेकेंड हमें मसालों को मिक्स करना है। फिर अब मैं इसमें एक कप पानी डाल देती हूँ जिससे मसाले जले ना। तो मैंने पानी डाल दिया है और इसे भी मैं अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। ध्यान रहे अभी आपको नमक नहीं डालना है, मैं आपको लास्ट में बताऊंगी कि नमक आपको लास्ट में क्यों डालना है। अब इसमें हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच दही। अगर आप दही वाले दम आलू बनाना चाह रहे हैं तो आप दो बड़े चम्मच सारे मसालों के बाद दही डाल दें और इसे कंटिन्यू अच्छे से मिक्स करते रहें। तो अब दही को भी मसालों के साथ अच्छे से मैं मिक्स कर देती हूँ। कम से कम 30-40 सेकंड हमें दही को इस तरह से कुक करना है। फिर इसमें हम लास्ट में डाल देंगे पानी। तो पानी आप अपने हिसाब से डालें कि आपको ग्रेवी कितनी पतली या कितनी गाढ़ी चाहिए होती है। मैं डाल रही हूँ दो बड़े कप पानी।
और इसके बाद हम इसमें अच्छा सा एक बॉईल आने देंगे। देखिए बॉईल तो बहुत अच्छे से आ चुका है। अब अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक लास्ट में इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि दही डाला है हमने। अगर हम दही के साथ नमक पहले ही डाल देते तो दही का फटने का चांसेस ज़्यादा हो जाता। अगर आप नमक लास्ट में डालेंगे तो दही बिल्कुल नहीं फटेगा। अब मैं इसमें डाल देती हूँ हमारे दम आलू। तो सारे दम आलू इसमें डाल दें और इसे कम से कम पाँच से दस मिनट अच्छे से कुक होने दें ताकि जो मसाले हैं वो हमारे आलू के अंदर अच्छे से घुल मिल जाएँ और फिर ये हमारी सब्ज़ी बिल्कुल बन के तैयार हो जाएगी। तो अब हम इसे सर्व करते हैं। दम आलू की सब्ज़ी बनाना बहुत आसान है। अगर आप उसे पहले थोड़ा सा सेमी कुक कर लेंगे, फिर तल लेंगे तो ये बहुत ही इजीली और बहुत ही शानदार सब्ज़ी आपकी बन के तैयार होएगी। मैंने आपको सबसे इजी रेसिपी बताई है। तो कैसी लगी है आपको मेरी ये रेसिपी? अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और हमारे इंडियन सब्ज़ी में धनिया डालना भी बिल्कुल ना भूलें।